Ganga versus Manga.
एक दिन चंद्रकांतम शॉपिंग करने के लिए बाजार जाती है। वहां एक चोर छोटे से बच्चे के पास से आइसक्रीम लेकर धीरे से खा रहा था, जो देखकर चंद्रकांतम उसके पास जाकर,
शर्म नहीं आती? बच्चों के पास से आइसक्रीम चुरा रहे हो, घिन आती है तुम्हारे जैसों को देख के।
भुचाकी भुचाकी, मैंने बस टेस्ट किया है बस। भुचाकी भुचाकी
बुचाकी बुचाकी, इसे कहीं सुना हुआ है मैंने।
भुचाकी भुचाकी दीदी, मैं हूं अवतार राम, पहचाना नहीं क्या आपने? क्यों फ्रेंड्स, आप लोगों ने भी नहीं पहचाना क्या? तो फिर जल्दी से नीचे दिए हुए लिंक पर क्लिक करके मेरा वीडियो को देखिए।
हाँ हाँ हाँ, याद आया। कैसे हो भाई?
कैसे हो पूछ रही हो, क्या बताऊं मैं, आजकल के दिन बिल्कुल ठीक नहीं है। पेट्रोल रेट के बढ़ने के कारण सभी लोग अपने गाड़ियों की टांगों पर ताले लगा रहे हैं। क्या करूं बोलो दीदी, छोटी छोटी चोरियां करके जी रहा हूँ। पर दीदी पेट्रोल की बहुत डिमांड है, कुछ भी करके एक टैंकर पेट्रोल बेचेंगे तो खूब पैसा मिलेगा दीदी।
सच में क्या रे, बहुत पैसे आएंगे तो मैं तुम्हें हर दिन एक Tank भर के पेट्रोल दूंगी। तुम कितने में बेचोगे और मुझे कितना दोगे?
पहले तुम दो तो सही दीदी, एक हफ्ते में तुम्हारे हाथों में करोड़ों रुपया रख दूंगा। जो सुनकर चंद्रकांतम बहुत खुश हो रही थी। तुरंत ही उसे चोर को लेकर अपने घर जाती है। वहां गरम गरम समोसे, मिर्ची के पकोड़े सभी बनाकर जीनी को बुलाती है। जीनी तुरंत बाहर आ जाता है,
पकोड़े चाहिए क्या जीनी भाई?
पहले तुम बताओ तुम्हें क्या चाहिए दीदी, यूं ही तुम ये सब नहीं बनाओगी ना।
इस पूरे संसार में मुझे सही से समझने वाले तुम अकेले ही हो जीनी भाई। मुझे तुम्हारी मदद चाहिए, अगर करोगे तो हर रोज सुबह शाम इस तरह के समोसे और पकोड़े बनाकर खिलाऊंगी।
क्या है वो मदद दीदी?
जिसके जवाब में चंद्रकांतम और अवतार राम दोनों मिलकर डिस्कस की हुई बातें सभी जीनी को बताते हैं। तब जीनी अपने हथेली जितना पेट्रोल Tank बनाकर चंद्रकांतम को देता है।
तुम्हारी प्रॉब्लम का सल्यूशन यही है, magical petrol tank.
भुचाकी भुचाकी, क्या है ये, इतना छोटा है?
छोटा है छोटा है सोचकर डाउट मत करना। इसे ले जाकर किसी भी पेट्रोल पंप के सामने रखो, ये उन्हें बिना पता चले पूरा पेट्रोल चूस लेगी। उसके बाद ये छोटा सा है इसलिए तुम आसानी से इसे दूसरी जगह लेकर जाओ। वहां जाकर मेरे बताए मंत्र को पढ़ने पर वो खुद ब खुद बड़ा हो जाएगा। तब तुम उसमें से पेट्रोल निकालकर।
जो सुनकर चंद्रकांतम और अवतार राम दोनों बहुत खुश होते हैं। जीनी ने जैसा कहा था वो वैसा ही मंत्र अवतार राम को बताता है। इस तरह से वो दोनों मैजिकल पेट्रोल पंप की सहायता से पैसे कमाते जा रहे थे। और इधर पेट्रोल पंप के ओनर उनके पेट्रोल पंप में से पेट्रोल के चोरी होने के कारण उन्हें कुछ समझ न आकर पुलिस को कंप्लेंट करते हैं। पुलिस वालों को भी कुछ समझ नहीं आता, कोई कुछ नहीं कर पा रहे थे। इसीलिए सभी पेट्रोल पंप ओनर्स मिलकर सूर्यकांतम के पास उसकी मदद मांगने के लिए जाते हैं।
अम्मा, रोज हमारे पेट्रोल पंप से पेट्रोल खाली हो रहा है, आप ही कुछ ना कुछ करिए।
उनकी परेशानी को समझकर सूर्यकांतम अपनी आंखें बंद करके अपने मैजिकल पावर से सब कुछ पता कर लेती है। ये सब चंद्रकांतम का ही किया धारा है समझ जाती है। और सूर्यकांतम मन में
क्या अब पैसों के लिए तुमने चोरी भी शुरू कर दी है? बताती हूँ तुम्हें
सोचकर पेट्रोल पंप ओनर से ऐसा कहती है।
क्या हुआ है। मुझे सब समझ में आ गया है, आप लोग परेशान मत हो, मैं देख लूंगी।
अपनी मैजिकल पावर से उस मैजिकल पेट्रोल पंप में से पूरे पेट्रोल को निकालकर पेट्रोल पंप में डाल देती है। खाली हुए मैजिकल पेट्रोल पंप में नीले रंग का पानी भर देती है। पेट्रोल पंप में गायब हुआ पेट्रोल फिर से आने के कारण पेट्रोल पंप ओनर्स बहुत खुश होते हैं। चंद्रकांतम और चोर दोनों मिलकर लोगों के गाड़ियों में पैसे लेकर पेट्रोल भर रहे थे। बेचारे उन्हें पता नहीं था कि वो पेट्रोल नहीं है, नीले रंग का पानी है। इस तरह पेट्रोल की जगह पानी भरने के कारण लोगों की गाड़ियों के इंजन खराब होकर गाड़ियां खराब हो जाती है, जिसके कारण सभी लोग गुस्से से चंद्रकांतम को चोर को डांट रहे थे। क्या बे, पेट्रोल की जगह पानी मिलाकर डाल रहे हो क्या? हमारी गाड़ियां पूरी खराब कर दी है तुमने। तुम लोग इस Tank में से पेट्रोल डाल रहे थे तभी हम लोगों को समझ जाना चाहिए था। अच्छी खासी बाइक खराब कर दी ना तुमने। हम्म गाड़ियां खराब करने के कारण गुस्से में लोग उन्हें मारने आते हैं। तभी चंद्रकांतम को समझ नहीं आता क्या करे और चिल्लाने लगती है।
अरे अरे ऐसा कैसे हो गया? ये सभी मार देंगे शायद। बचाओ, अरे कोई तो बचाओ, बचाओ। लगता है अब सासू माँ को ही बुलाना ही पड़ेगा। सासू माँ।
तभी सूर्यकांतम जैसे उसे कुछ नहीं पता है आकर खड़ी हो जाती है। क्या हुआ कहकर पूछती है। तभी अवतार राम चंद्रकांतम डर के कारण पूरी बात सूर्यकांतम को बताते हैं। तब सूर्यकांतम लोगों को समझाते हुए मैजिक से उनकी गाड़ियां ठीक कर देती है। चंद्रकांतम और अवतार राम को डांटकर उन्हें सबक सिखाकर पेट्रोल खरीदे कस्टमर को पैसे वापस दिलवाती है, जिसके कारण पेट्रोल पंप ओनर्स और कस्टमर्स बहुत खुश होकर सूर्यकांतम को धन्यवाद करते हैं। सूर्यकांतम गुस्से में दोनों को एक घंटे तक लेक्चर सुनाती है, जिससे अवतार राम चंद्रकांतम दोनों दुखी होकर घर जा रहे थे। चंद्रकांतम अवतार राम से,
अच्छे से करोड़ों आने वाले थे, पूरा प्लान रिवर्स हो गया।
ये सब उस Magical Petrol Tank में पानी आने के कारण हुआ है दीदी, फिर भी वो पानी कहाँ से आया दीदी? सोचकर दोनों मिलकर फिर से जीनी के पास जाते हैं। तभी जीनी सूर्यकांतम ने अपने मैजिक से पेट्रोल निकालकर नीले रंग के पानी कैसे भरा ये सब दिखाता है, जो देखकर चंद्रकांतम।
अरे सासू माँ, अच्छा तो ये सब तुम्हारा किया धरा है। छी छी।
हमें यकीन है कि इस एपिसोड ने भी आपको खूब हंसाया होगा। तो देर किस बात की, बजाओ घंटी और करो सब्सक्राइब। आप गंगा के फैन हो या मंगा के, ये ज़रूर बताना। ऐसे और मज़ेदार वीडियोस के लिए देखते रहिए Chacha TV.